Hello friends, welcome back to my channel Amriti fashion villa. आज की वीडियो में हम देखें laddugopal जी के लिए ड्रेस बनाने वाले हैं। एकदम सिंपल और आसान तरीके से मैंने इसे बनाया हुआ है। बहुत ही ईजिली आप भी इसे बना लेंगे। इसे बनाना बहुत ईजी है। तो ये मैं आपको छः नंबर के कान्हा को पहना के दिखा रही हूँ। ये देखें, सबसे पहले हमें यहाँ पे ये नेक पे बांध लेना है। ये देखें, ये इस तरह से हमने बांध दिया और बांधने के बाद ये जो हमारी दोनों स्ट्रिप है वो यहाँ ऐसे नीचे आ जाएगी। ये देखिए, ये इस तरह से हमें नीचे ले आना है और इसके बाद इनके दिन दोनों पैर के बीच में से ये आएगा हिस्सा। मैंने मेज़रमेंट सभी साइज में बताई हुई है, किसी भी साइज में आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। आप इसे इजीली बना के अपने kanhaji को पहना सकते हैं। अब देखिए, ये पीछे से आ गया और ये हिस्सा हम यहाँ पे अब बांध लेंगे। तो इसी में हमारी नैपी और ड्रेस दोनों आएगी। ये बांधने के लिए हमें देखिए इस तरह से एक्सचेंज कर लेना है दोनों डोरी को एक दूसरी साइड से। तो ये पहले हम एक्सचेंज कर लेते हैं और उसके बाद हम इसे बांध लेंगे पीछे की साइड। तो एकदम सिंपल और आसान तरीके से मैंने आपको ये झबला बनाना बताया हुआ है। आप भी इसे इजीली बनाइए और अपने kanhaji को पहनाइए। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लें, जिससे मेरे आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अगर आपने मुझे अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो मुझे वहाँ पे भी फॉलो करिए। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है amritifashionvilla फिफ्टी, या फिर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएगा। ये देखिए कुछ इस तरह का इसका लुक आ रहा है। बैक से ये जो डोरी है मैं एक बार और बांध देती हूँ, फिर ये हमारी जो फ्रॉक है वो अच्छे से सेट हो जाएगी। आप देखें एकदम इजी तरीके से मैंने आपको इसे बनाना बताया है। अगर आप बिगनर हैं तो भी आपको इसे बनाने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है, इजीली बन के रेडी हो जाती है। देखिए मैंने बांध दिया है, पीछे की साइड से कुछ इस तरह से हमारा लुक आ रहा है और फ्रंट से भी आप देखिए कुछ इस तरह की हमारी ये फ्रॉक आई हुई है। ये ऐसे करके इसका घेर हमने देखिए एक दूसरे के ऊपर टर्न करके बांध दिया है, तो फिनिशिंग हमारी अच्छी आई। और नीचे से हमारी ये देखिए नैपी भी आई हुई है पूरी की पूरी, पूरा कवर है अच्छे से। तो आप इसे इजीली बनाइए और पहनाइए। छः नंबर को भी आ जाएगी और पाँच नंबर को भी आ जाएगी। एकदम सिंपल और आसान तरीके की ड्रेस है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लें, जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अगर आपने मुझे अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो मुझे वहाँ पर भी फॉलो करिए। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है amritifashionvilla फिफ्टी, या फिर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएगा। और ये जो kanhaji लोग हैं ये सभी लोग सेल होने के लिए आते हैं, इसलिए मैं इसे वुडन के ऊपर बिठा देती हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं हमने इसे कैसे बनाया है। अब देखिएगा इस ड्रेस बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ये पीस ले लिया है। अगर आप इसकी लंबाई देखेंगे तो देखिए मैंने दस इंच रखी है और जो चौड़ाई है ये हमारा डबल है, चौड़ाई मैंने साढ़े तीन इंच रखी है। आपको सभी साइज में बनाने के लिए क्या करना होगा, आपको kanhaji को लेना है। ये सभी kanhaji लोग सेल होने के लिए आते हैं, इसलिए मैं इसे वुडन के ऊपर बिठा देती हूँ। हमें यहाँ पे मेज़र करना है। ये देखें, ये इस तरह से यहाँ से हम मेज़र करेंगे और ये देखिए जहाँ से हम कमर बांधते हैं वहाँ से मैं मेज़र कर रही हूँ। किसी भी साइज के लिए आप बना सकते हैं इसे इस तरह से मेज़र करके। और ये इस तरह से हमने यहाँ से मेज़र करना शुरू करना है। ये दोनों पैर के बीच से आएगा और यहाँ इनके गले तक हमें मेज़र करना है। तो देखिए ये हमारा पाँच इंच आ रहा है। तो हम क्या करेंगे, गले से थोड़ा सा नीचे ही रहे, बहुत ऊपर नहीं रहे। तो हम पाँच को देखिए इस तरह से ऐसे मोड़ लेंगे। ये हमने दस इंच हो गया हमारा, इसलिए हमने यहाँ पे इसकी लंबाई जो है वो दस इंच रखी है और चौड़ाई साढ़े तीन इंच मैंने रख ली है। आपको चौड़ाई किस तरह से मेज़र करनी है मैं आपको वो भी बता देती हूँ। ये देखें यहाँ पे ये ये हिस्सा हम मेज़र करेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे ये मैंने इतना एक दशमलव सात पाँच इंच मेज़र किया हुआ है। तो हमारा दो दशमलव हमारा दशमलव दो पाँच इंच इधर से सिलने में चला जाएगा और उतना ही इधर से सिलने में चला जाएगा। आप यहाँ से इनके ये जो दोनों ये शोल्डर आ रहे हैं इतनी चौड़ाई रख लीजिए और उसी का डबल कर लीजिए। जैसे कि देखिए ये एक दशमलव सात पाँच इंच मैंने रखा हुआ है और यहाँ से जितना भी आए उसे इंच टेप का इस तरह से मोड़ के आपको डबल करना है। तो ये हमारा साढ़े तीन इंच आ जा रहा है। बस इतना ही आपको करना है। हम क्या करेंगे, इसे उल्टा करेंगे। ये उस इस तरह से उल्टा किया और उल्टी साइड से हम पॉइंट टू फाइव इंच का मार्जिन रख के सिलाई लगाएंगे। ये देखिए हमने यहाँ पे सिल दिया है। अब हम क्या करेंगे, इसे पलट लेंगे। तो इस तरह से ऐसे दोनों को फैलाना है। फैलाने के बाद ऐसे उंगली डाल के हमें पलट लेना है। ये देखिए किसी भी साइज में आप बनाएंगे कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। और इस तरह से अगर आपको पलट के सिलने में प्रॉब्लम हो तो आप ऊपर से ही मोड़ के सिल दीजिए या पाइपिंग लगा लीजिए या पट्टी लगा लीजिए। बहुत सी वीडियो में मैंने पट्टी वगैरह लगाना आपको बताया हुआ है, तो वहाँ से देख के आप इसे पट्टी भी लगा सकते हैं। छोटे साइज में हो सकता है कि आपको पलटने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो। देखिए मैं यहाँ पे ये इस तरह से कुछ भी आप इस तरह से लगाइए और खींच लीजिए, कोई दिक्कत नहीं होती है पलटने में। ये हमारा पलट गया है। ये देखिए आप चाहें तो इसके ऊपर एक बार प्रेस लगा सकते हैं। मैं इस पर दोनों साइड से एक बार, दोनों से क्या समझ लीजिए चारों साइड से एक बार सिलाई लगा लूंगी तो ये हमारा अच्छा सा प्लेन सा रेडी होगा। तो चलिए सिलाई लगाते हैं पहले, फिर आगे देखेंगे क्या। ये देखिए ये हमारा हो गया है। यहाँ पे हमारी पट्टी रेडी हो गई है। अब हमने यहाँ पे ये फैब्रिक ले लिया है। ये देखें इसकी चौड़ाई मैंने थोड़ी सी ज़्यादा रखी है क्योंकि इससे हमें प्लेट बनानी है। तो यहाँ पे अगर आप चौड़ाई देखेंगे इसकी तो हमने रखी है तीन इंच। हमने इसे मोड़ के प्रेस कर दिया है। हम क्या करेंगे, यहाँ पे प्लेट बनाएंगे ये इस तरह से। और इसकी लंबाई जो है मैंने पैंतालीस इंच रखी है।
ये देखिए हमने यहाँ पे प्लेट बना ली है और प्लेट बनाने के बाद इसे हमने ये देखिए इकट्ठा करके जो है वो साढ़े पाँच इंच के करीब में कर लिया है। अगर मैं आपको कमर मेज़र करके दिखाऊं तो ये देखिए इस तरह से हम मेज़र करते हैं यहाँ पे, ये इस तरह से। तो ये देखिए ये साढ़े चार इंच आ रही है कमर जो है एग्जैक्ट, बट इतनी हमें नहीं रखनी है, इसमें कई सारे फैब्रिक आते हैं बीच में तो हमारी कमर जो है वो छोटी हो जाती है, इसलिए हम एक इंच एक्स्ट्रा कर लेंगे। कि जिस भी साइज में आप बनाइए, जितने भी मेजरमेंट आती है उसमें आप एक इंच बढ़ा लीजिए। हम क्या करेंगे अब इसे यहाँ पे इस तरह से ऐसे रखेंगे और रखने के बाद एक बार सिलाई लगाएंगे। सेंटर में ही रखना है इसे और रख के सिल देना है। चलिए सिलती हूँ। अब देखिए हमने यहाँ पे इसे सिल दिया है। हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमने ये पट्टी ली है, इसकी चौड़ाई हमने रखी है 1.25 इंच, मीन्स एक इंच और डेढ़ इंच के बीच में जितना आता है उतना। इसके सेंटर में हम इसे रखेंगे और रखने के बाद सिल देंगे। चलिए सिलती हूँ। ये देखिए हमने यहाँ पे सिल दिया। अब सिलने के बाद हम इसे इस तरह से सीधा करेंगे। सीधा करने के बाद हम इधर से मोड़ेंगे, थोड़ा सा थोड़ा सा हमें इधर से मोड़ना है, फिर दोनों को एक दूसरे के ऊपर रख के सिल देना है। जब ये आप सिलेंगे तो यहाँ पे आपकी कमर भी जो है वो भी लॉक हो जाएगी। चलिए सिल देती हूँ। ये देखिए हमने यहाँ पे इसे लॉक कर दिया है। अब इसका ये वाला जो हिस्सा है वो हमें सिलना है। तो देखिए हम इस तरह से ऐसे यहाँ पे प्लेट बनाएंगे। प्लेट बनाने के पहले हम इस यहाँ पे एक पट्टी लगा लेते हैं बांधने वाली, फिर हम प्लेट बनाएंगे। ये देखिए मैंने यहाँ पे ये पीस लिया है। इसकी अगर मैं आपको चौड़ाई बताऊं तो जो चौड़ाई है वो हमारी है 1.25 इंच। इसमें से हमें देखिए अपने ड्रेस के फ्रंट पे लगाने के लिए ये देखिए यहाँ पे इसकी टोटल लंबाई जो है हमें पाँच इंच रखनी है। हमने पाँच इंच जो मेज़र किया था वो हमें रखनी है। तो यहाँ पे हमारा पाँच इंच आ रहा है, तो हम अपने घेर को छोड़ते हुए इसे मेज़र करेंगे। देखिए मैंने अंगूठे को हटाया नहीं है पाँच इंच से, तो ये हमारा यहाँ पे साढ़े तीन इंच आ रहा है। हमें यहाँ पे साढ़े तीन इंच की एक पट्टी लगानी है, तो इसमें से हम पहले साढ़े तीन इंच का एक पीस कट करेंगे। ये देखिए ये इस तरह से मैंने मेज़र किया, यहाँ से ये कट करती हूँ और इसे हम देखिए कैसे सिलेंगे। ये इस तरह से मोड़ना है, यहाँ से भी मोड़ना है और ये सिल देना है। ये पट्टी हम सिलने के बाद उसके बाद अपना नेक बनाएंगे। तो चलिए पट्टी पहले मैं सिलती हूँ। अब देखिए हमें क्या करना है, यहाँ पे इस तरह से ऐसे प्लेट बनानी है, ये ऐसे करके छोटी छोटी सी प्लेट बनाएंगे। चलिए बनाती हूँ। एकदम सेंटर से सिलाई लगानी है।
ये देखिए यहाँ पे मैंने प्लेट डालने के बाद इसकी लंबाई जो है अपनी इकट्ठा करके पाँच इंच में कर ली है। ये पाँच इंच से आपका अधिक नहीं होना चाहिए, हमने जो मेजर किया है उतना रहेगा। अब हमें क्या करना है, ये स्ट्रिप यहाँ पे रखनी है और रख के इसे हम सिल देंगे। तो चलिए सेंटर में रखती हूँ इसे और सिलाई लगा देते हैं। इसे हमारी सिलाई भी कवर होगी और बीच में हमारा डिज़ाइन भी आएगा। ये देखिए हमारा हो गया। अब हमने अपनी ये स्ट्रिप ले ली है। हम क्या करेंगे, इसे ऐसे रखेंगे और इसके ऊपर सेंटर में हम इसे रखेंगे और रख के सिलाई लगाएंगे। चलिए सिलते हैं। ये देखिए हमने यहाँ पे इसे सिल दिया। और हम इसे ओपन करेंगे और ओपन करने के बाद ये देखिए पहले हमें इसे ऐसे ऊपर से मोड़ना है और उसके बाद हम इसे नीचे की साइड से मोड़ेंगे और दोनों को एक दूसरे के ऊपर रख के सिल देंगे। जब ये आप सिलाई लगाएंगे तो आपका नेक भी यहाँ पे लॉक हो जाएगा। चलिए सिल देते। ये देखिए हमारा यहाँ पे ये रेडी हो गया है। बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। एकदम सिंपल और आसान तरीके से आपको इसे मैंने बना के दिखा दिया है और सभी साइज में आपको मेजरमेंट बताई है, किसी भी साइज में आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। तो छः नंबर को भी आप सेम ड्रेस पहना पाएंगे और सेम ड्रेस आप पाँच नंबर को भी पहना लेंगे, पहनाने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। बाकी मेजरमेंट मैंने आपको सभी साइज में बताई ही है, आप इजिली बनाइए और पहनाइए। अब चलिए मैं इसे पहना के दिखा देती हूँ। ये ब्लैक वाले कान्हा जो है वो छः नंबर के हैं, गोल्डन वाले पाँच नंबर के हैं। ये देखिए यहाँ पे जो ड्रेस है मैंने छः नंबर के कान्हा को पहना दी है। आप देख सकते हैं कितने अच्छे से फिट आ गई है, बहुत ही खूबसूरत लग रही है। एकदम सिंपल और आसान तरीके से मैंने आपको इसे बनाना बताया हुआ है। आप देखें बहुत ही खूबसूरत से इसकी फिटिंग आई है। सिंपल सा ये जो झबला है वो हमारा रेडी हो गया है। आप इसे गर्मियों में इजीली पहना सकते हैं kanhaji को। छः नंबर को भी आ जाएगा और पाँच नंबर को भी। तो आप किसी भी साइज को पहनाइए, बहुत ही खूबसूरत लगता है। पहना के मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में ही दिखा दिया है, मेजरमेंट सभी साइज में बताई हुई है। तो I hope video आपको पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। और हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे।